दोस्तो सुप्रीम कॉर्ट में EVM का मामला एक बार फिर से तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है इस बार तो चुनावों में सभी EVM वीवी पैट के मिलान को लेकर जो मशीन की परचियों कराने की जो मांग वाली याचिका है किस तरीके से EVM और वीवी पैट की परचिया मिल जान वो इस बात को लेकर सुप्रीम कॉर्ट में याचिका दाखिल की गई और इस पूरे मामले पर कल कॉर्ट में सुनवाई हुई और सुनवाई में सुप्रीम कॉर्ट के जस्टिस वियार गवई और संदीप महता की खंड़ पीट ने चुनाव आयों को नोजस जारी करते हुए इस सवाल का जवाब मांग लिया है अब इस पूरे मामले में अगली सुनवाई 17 मही को होने वाली है दोस्तों सुप्रीम कॉर्ट की एक खंड़ पीट वकील और समाजित कारिकरता अरुन कुमार अगरवाल की ओर से अगस्त दोहजर तईस में एक याचिका दाखिल की गई थी उस याचिका पर कल सुनवाई चल लही थी दोस्तों जिसमें मांग की गई थी कि सभी इवियम में पड़े मतों का मेलान वीवी पैट की परचियों से करना चाहिए इस याचिका में कहा गया है कि मतदाताओं को वीवी पैट की परची को physically verify कराने का भी मौका दिया जाना चाहिए जिससे पारदर्शता बना रहे जिससे जनता को यकीन हो सके कि इवियम और वीवी पैट में कोई भी धांदली ना हो मतदाताओं को खुद वैलेट बॉक्स में इस परची डालने की सुबिदार दी जानी चाहिए कि वो किसे वोट दे रहे हैं किसको वोट कर याचिका करता का तर्क है कि इसे चुनाब में गड़वडी होने की आश्रंग का खत्म हो जाएगी वर्तमान में चुनाब में उस निर्वाचन छेतर के पाच इवियम का रैंडम तरीके से वीवी पैट की परचियों से मिलान भी किया जाता है दोस्तों आपको बता दे कि ल कोट का मिलान भी वी पैट परचियों से किया जाना चाहिए याचिका करता ने सुप्रीम कौट से ये निर्देश देने की भी मांग की है कि मतदाताओं को भी वी पैट द्वारा उत्पन परचियों को मतपेटी में बहुत इक रूप से डालने की अनुमती दी जाने गिना गया है या नहीं न्याइमूर्टी वी अर्गवाई और न्याइमूर्टी संदीप महता की पीठ ने चुनाव आयो को नोटिस जारी किया है और इस याचिका को ईवियम और वीवी पैट से संबंधित अन्यलंबत मामलों के साथ टैक कर दिया है अरुन कुमार अगरव एक के बाद एक जिसमें अनुचित देरी होती है और इसको लेकर पूरी डिटेलिंग के साथ लोगों को बताया जाए कि जो मिलान हो रहा है वो सही है या नहीं जिसमें देरी होती है उस देरी को खत्म कर दिया जाना चाहिए बारेन बेंच की रिपोर्ट कहती है कि इस याचिका में तर्क दिया गया है एक साथ सत्यापन करने और प्रतियेक विदान सवाच्षेतर में गिंती के लिए अतरिक्त अधिकारियों को तैनात करने से 5-6 घंटे के भीतर पूरा वीवी पैट सत्यापन किया जा सकता है इस य याचिका करता ने तर्क दिया है कि वीवी पैट और इवियम के बारे में विश्रिशग्यों द्वारा कई चिंताए उठाई जा चुकी है दोस्तों आपको बता दे कि पहले के समय में भी इवियम और वीवी पैट वोटों की गिंती के बीच कथित वीसंगतियों की महतपू अबसर दिया जाना चाहिए कि एवियम पर उनके वोटों का सच्टीक हिसाब लगाया गया है आगे बारेंट बैंच की ये रिपोर्ट कहती है कि एवियम के साथ बीवी पैट पर्चियों का मिलान हमेशा विवात का विशे रहा है 2019 के लोग सबा चुनाब से पहले जिहां आपको याद होगा लगवग 21 विपक्षी राजनेतिक दलों ने नेताओं ने सभी एवियम के कम से कम 50 परतिशत वीवी पैट सत्यापन की मांग करते हुए सुप्रीम कौट का रुख इख्तियार किया था उन्होंने सुप्रीम कौट का दर्वाजा खट-खट आया था उस समय चुनाब आयोग प्रतिविधान सबाच्षेतर में केवल एक रैंडम एवियम का वीवी पैट से मिलान करता हुआ नजर आया था आज अप्रेल 2019 को सुप्रीम कौट ने ये संख्या एक से बढ़कर पाच कर दी थी और उस याचिका का निप्टारा कर दिया था वही मई 2019 में सुप्रीम कौट ने सभी एवियम के वीवी पैट सत्यापन की मांग वाली जो याचिका है उस पर जिहां उस याचिका को खारिच कर दिया था लेकिन अब ये मामला सुप्रीम कौट में एक बार फिर से उठता हुआ नजर आया और उन्होंने इस पूरे मामले पर सुनवाई करते हुए चुनावायो को नोचस दिया है और कहा है कि आप इस पूरे मामले पर जवाब दे सुप्रीम कौट को इस पूरे मामले की जो गंभेरता है उसको बताएं दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं आपकी क्या प्रतिकिर्या में कॉमेंट करके जरूर बताईएगा साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुर भी ना भूले